Hello दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे YouTube channel start with Vicky Green में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको आपकी फोटो एडिटिंग से रिलेटेड एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जिसके थ्रू आप बड़ी ही आसानी से अपनी फोटो में जो dslr का lens blur effect होता है उसे अप्लाई कर पाएंगे। फिर भले ही वो फोटो आपने अपने स्मार्टफोन से क्लिक की हो या किसी डिजिटल कैमरा से क्लिक की हो या कहीं इंटरनेट से डाउनलोड की हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले याद रहे कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल साइन पर जरूर से क्लिक करिएगा, जिससे कि हमारे जो फ्यूचर अपलोड्स हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं उस एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों उस एप्लीकेशन का नाम है AfterFocus. तो इसके लिए आप सबसे पहले अपना प्ले स्टोर ओपन कीजिए। जब आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाए तो उसके बाद में आपको ऊपर सर्च बॉक्स में टैप करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है AfterFocus. तो जैसे आप ऊपर देख रहे हैं, ऊपर मेरे पास ऑप्शन शो हो रहा है, तो मैं इस पर टैप करता हूँ। तो जब ये एप्लीकेशन ओपन हो जाए तो आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। मैंने इसे पहले से डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इस एप्लीकेशन को डायरेक्टली ओपन करूँगा। तो अब इसके बाद में आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलते हैं कि आप या तो कैमरा से क्लिक कर सकते हैं कोई इमेज, या फिर आप अपनी गैलरी या जो एल्बम है वहाँ से आप कोई पहले से क्लिक की हुई इमेज को सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप अपना कोई पहले से चल रहा प्रोजेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ आपको एक इमेज पे ये इफेक्ट अप्लाई करके बताऊंगा। तो इसके लिए मैं उस इमेज को अपनी गैलरी से सेलेक्ट करता हूँ। तो मैं एल्बम पे टैप करूँगा तो मेरे पास मेरी गैलरी के जो सारे फोल्डर हैं वो ओपन हो जाएंगे। और अगर आपको कोई स्पेसिफिक लोकेशन से इमेज सेलेक्ट करनी है तो वो भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो नीचे सारे ऑप्शन ओपन हो रहे हैं। आप गूगल ड्राइव से भी अपनी इमेज डाउनलोड करके एडिट कर सकते हैं। तो मैं इसे रहने देता हूँ। मैं अपना कैमरा फोल्डर ओपन करता हूँ और अब यहाँ से एक इमेज सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ आपको दो ऑप्शन शो हो रहे हैं, जिसमें आपको एक सेलेक्ट करना है कि आप किस मेथड से इमेज में एडिटिंग करना चाहते हैं। पहला है स्मार्ट, दूसरा है मैनुअल। तो अगर आपकी इमेज ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है तो आप मैनुअल ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ स्मार्ट ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ। उसके बाद मैं कंटिन्यू पे टैप करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे को कुछ टिप्स शो हो रहे हैं। जैसे कि पहला टिप है कि अगर मेरे को अपनी फोटो को जूम करना है तो मैं डबल फिंगर का यूज करूंगा, और अगर फोटो को मूव करना है तो फिर से डबल फिंगर का यूज करूंगा, और अगर मुझे कोई लेयर सेलेक्ट करनी है तो वो मैं यहाँ टूल से सेलेक्ट कर पाऊंगा। तो मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। तो अब आप ऊपर यहाँ देख रहे हैं कोने में आपके जो टूल्स हैं वो ओपन हो रखे हैं। तो बेसिकली इस एडिटिंग में होता क्या है, इसमें आपको तीन लेयर क्रिएट करनी होती है। जो फर्स्ट लेयर है वो होगा आपका बैकग्राउंड, उसके बाद में जो सेकंड लेयर जो चीजें आपके आसपास हैं, उसके बाद में थर्ड लेयर जहाँ पे आपको अपने कैमरे का focous चाहिए। तो मैं सबसे पहले अपनी उस लेयर को सेलेक्ट करता हूँ जहाँ पे मुझे focous चाहिए। तो मैं सबसे पहले ऊपर वाला जो टूल सेलेक्ट किया हुआ है उसी को रहने देता हूँ। उसके बाद में मैं जिस एरिया पे मुझे focous चाहिए वहाँ पे अपने एक रफ ड्राइंग तैयार कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देखेंगे सारा जो मेरा फोटो है वो सेलेक्ट हो गया है। उसके बाद में मैं सेकंड टूल सेलेक्ट करता हूँ। तो सेकंड टूल से क्या होगा कि अगर मेरे आसपास कोई है तो मैं उसे आउट ऑफ focous कर देता हूँ। तो जैसे कि सेकंड टूल मैंने सेलेक्ट कर रखा है, उसके बाद में मैं फिर से एक रफ ड्राइंग तैयार करता हूँ।
तो जैसे कि ये जो पोर्शन था वो हल्का रेड हो गया है, तो ये मेरी सेकंड लेयर हो गई। अब लास्ट में मैं अपना बैकग्राउंड सेलेक्ट करूंगा, तो इसके लिए मैं थर्ड टूल पे टैप करता हूं और उसके बाद में बैकग्राउंड के लिए एक रफ ड्राइंग करता हूं। तो ये वाला पोर्शन जो बिना रेड कलर के है ये मेरा बैकग्राउंड होगा। तो जो बैकग्राउंड है उस पर सबसे ज़्यादा जो blur इफेक्ट है वो अप्लाई होगा। उसके बाद में जो आउट ऑफ focous लेयर आपने सेलेक्ट की है उस पर हल्का blur होगा और जो डार्क रेड आपको शो हो रही है यहाँ पे आपका focous होगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इस इमेज में मेरे साथ में कोई और नहीं है तो मुझे सेकेंड लेयर की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने सबसे पहले focous एरिया सेलेक्ट किया, उसके बाद में सेकेंड लेयर को मैं स्किप कर देता हूँ, डायरेक्ट मैं बैकग्राउंड सेलेक्ट करता हूँ। तो उसके लिए मैं एक रफ ड्राइंग कर देता हूँ। तो ये मेरा बैकग्राउंड सेलेक्ट हो गया। अब आप देख रहे हैं कि कुछ पोर्शन है जो focous एरिया में सेलेक्टेड है, तो मैं इसके लिए डबल फिंगर की सहायता से इसको जूम करता हूँ। जूम करने के बाद में इसे मैनुअली हटा देता हूँ। तो आप देख रहे हैं ये वापस थर्ड लेयर में शामिल हो रहा है। आप इसे जूम कीजिए और आप बड़ी आसानी से इसे रिमूव कर पाएंगे। और अगर आपके फोटो का कुछ एरिया वापस से बैकग्राउंड लेयर में शामिल हो गया तो आप फिर से जो फर्स्ट टूल है उसे सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद में आप उसे फिर से focous एरिया में ले आइए। तो जब आपका सिलेक्शन इस तरह कंप्लीट हो जाए उसके बाद में आपको ऊपर जो नेक्स्ट ऑप्शन शो हो रहा है इस पर टैप करना है। तो आप देख रहे हैं जो blur इफेक्ट था वो अप्लाई हो गया है। आप इसे यहाँ नीचे से कंट्रोल कर सकते हैं कि आपको इसे कम करना है या फिर आपको इसे ज़्यादा करना है। तो मैं इसमें अपने हिसाब से एक एडजस्टमेंट कर देता हूँ। उसके बाद में आप अपर्चर भी सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किस शेप में चाहिए। आप कुछ फिल्टर्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आप इसमें vintage effect, colour mask effect, stickers और जो शार्पनेस है उसे भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसके बाद में मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरी जो पहले इमेज थी वो कैसी थी। इसके लिए आप ऊपर ऑप्शन देख रहे हैं सेव के पास में, आप इस पर टैप करेंगे तो जो ओरिजिनल इमेज नीचे लिखा हुआ शो हो रहा है ये आपकी ओरिजिनल इमेज है। आप फिर से टैप करेंगे तो जो आपने एडिटिंग की थी उसके बाद में जो इमेज थी वो शो होगी। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं बड़ी ही आसानी से कुछ ही मिनटों में मेरी जो फोटो है उस पर मैंने lens blur effect अप्लाई कर लिया है और वो भी बहुत ही अच्छे तरीके से। अब इसके बाद आप इसे सेव कर लीजिए। सेव करने के लिए आप सेव पे टैप करेंगे, उसके बाद में येस पे टैप कीजिए। तो क्योंकि ये एक फ्री एप्लीकेशन है तो ऑब्वियसली आपको एड शो होंगे, आप इन्हें क्लोज कर सकते हैं। तो अब आप देख रहे हैं आपकी फोटो सेव्ड सक्सेसफुली लिखा हुआ रहा है, तो आपकी गैलरी में सेव हो गई है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने किसी भी फोटो को एडिट कीजिए। और अगर आपको आज की हमारी ये एप्लीकेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करें। आपका कोई सजेशन हो तो नीचे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद में बेल साइन पर जरूर से क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और हमारे वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।